अरुलाई जे सुप्रेहुष फेरी राष्टबाद को नारा लाग चा फेरी आपनो संस्कृत्ति को नारा लाग चा फेरी कुनी बाहरिया सक्ति को विद्ध मा चाहीं आवाज उठाएं चा जनता लाई आपनो तरफ आकर्शत गर्णों का लागी ठीक चा राष्टबाद यक्ता युनिफाइंग फेक्टर हो संस्कृति पनी युनिफाइंग फेक्टर हो भासा पनी युनिफाइंग फेक्टर हो तरह याद राखनू पर चा यो अरुल बाट अलग पनी गर्दिन चा किने कि इसको पर्योः अरुको बिरुद्ध मा हुन चा अगर रूप मा तेहां चाहें हिंसा बरे कोचा तेहां चाहें असान्ती भाय कोचा तियो हम्रों देश मा पनी भाय कोचा तेस तो नह सहमीलाई सबंदा डर योच कि कुन बेला सारक मा चाहें अहले ता मातर चाहिं हमिन दुर्गटना भाय को चा वो सम्मिदान बिघटन भाय को चा के से मातर चाहिं आबाज उठी रहे को चा तर यह उटा कुरा ता शावित भाय सके गोचा की नेकपा को नेकपा असफल भाय Красआ उसको सरकार एस्टेबिलीटी दी ना सके ना तमाम थोलो बहुम थोला थाई पनी उनको चाहिएं सरकार चले ना आफने कारण ले उस सरकार असफल भये हो पार्टी असफल भयकुच योता प्रमानित भयकुच अब बनने पर देना किने कि खुद विघटन गार्ने दीन मा प्रणानमंति जी ले आपने मुमाटा भननु भयकुच कि हम इदा सरकार चलाओने आपने पार्टी साथे हो ले सरकार चलाओने देना